ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 2024 में सभी 12 राशियों की किस्मत बदलने वाली है। गोचर कुंडली 2024 के अनुसार नए साल में बृहस्पति, शनि और राहु विशेष ग्रह साबित होंगे। इन तीन ग्रहों की स्थितियां बदलेंगी और इससे एक दुर्लभ संबंध बनेगा। गणना के मुताबिक यह संबंध 1000 साल बाद बनने जा रहा है। भगवान बृहस्पति 2024 की शुरुआत में मेष राशि में रहेंगे। मई तक वे इसी राशि में रहेंगे। इसके बाद वे वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। वृषभ राशि बृहस्पति की स्वराशि है। इस राशि में बृहस्पति का प्रभाव बहुत अच्छा होता है। शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में रहेंगे। इस राशि में मौजूद रहने से शनि अलग-अलग समय पर मार्गी रहेंगे। शनि का कुंभ राशि में गोचर 2024 में भी जारी रहेगा। 30 अक्टूबर 2023 को राहु मेष राशि से निकलकर मीन राशि में प्रवेश कर गया। यह छाया ग्रह 2024 में मीन राशि में रहेगा। मीन राशि का स्वामी बृहस्पति है और राहु भी इसी राशि में मौजूद है। बृहस्पति के वृषभ राशि में प्रवेश के बाद मीन राशि में राहु पर इसकी सातवीं दृष्टि होगी। 2024 में राहु, मीन और बृहस्पति का ऐसा संयोग 1000 साल बाद बन रहा है। इस योग के प्रभाव से कई राशियों में सुधार होगा। मेष राशि के जातकों के लिए यह समय बहुत ही शुभ रहेगा। इस दौरान आपके भाग्योदय के योग बनेंगे। आपको नौकरी या व्यवसाय में तरक्की मिलेगी। साथ ही आय के नए स्रोत बनेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आपकी मान सम्मान में वृद्धि होगी। वृषभ राशि के जातकों के लिए भी यह समय बहुत ही शुभ रहेगा। इस दौरान आपके जीवन में खुशियां आएंगी, आपको प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी। साथ ही आपके पारिवारिक जीवन में भी सुख शांति रहेगी। आपका मान सम्मान बढ़ेगा। मीन राशि के जातकों के लिए भी यह समय बहुत ही शुभ रहेगा। इस दौरान आपके भाग्योदय के योग बनेंगे। आपको नौकरी या व्यवसाय में तरक्की मिलेगी। साथ ही आय के नए स्रोत बनेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। हालांकि कुछ राशियों को इस दौरान कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि कर्क राशि के जातकों को इस दौरान अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। आपको किसी पुरानी बीमारी से परेशानी हो सकती है। सिंह राशि के जातकों को इस दौरान अपने खर्चों पर नियंत्रण रखना चाहिए। आपको आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तुला राशि के जातकों को इस दौरान अपने रिश्तों पर ध्यान देना चाहिए। आपका किसी अपने से झगड़ा हो सकता है। कुल मिलाकर 2024 सभी राशियों के लिए एक शुभ वर्ष साबित होगा, लेकिन कुछ राशियों को इस दौरान कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए।